पूरा मामला ये जानने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दे तो चलिए सुरू करते हैं इस मैच का पहला ओवर लाते हैं डेनियल सेम्स और वो डेविन कॉनबे के सामने गेंद बाजी करते हैं जब डेनियल सेम्स गेंद को फेकती हैं तब डेविन कॉनबे के पैड में जाकर गेंद लगती है और अमपायर उसे आउट दे देते हैं लेकिन जिसके बाद डेविन कॉनबे DRS के लिए जाती हैं लेकिन कुछ तकनीकी प्रोब्लम्स की वज़े से डेविन कॉनबे को DRS नही बाकी गई आप लोग बताओ कापका इसमें क्या काइन है कॉमेंट करके जरूर बताएं